नमस्कार आप सभी को। DSSSB की तरफ से एक नई अपडेट आ चुकी है और एक बहुत ही अच्छी खबर है कैंडिडेट्स के लिए। तो अभी जितनी भी जो आंसर की रिलीज़ हो रही है या फिर रिलीज़ होगी, उनमें ख़ास बात यह है कि अब जो है जितने भी आंसर कीज़ में जो आपको क्वेश्चन पेपर मिलता था, आंसर की केवल और केवल DSSSB के आंसर की आपको देखने को मिलते थे कि DSSSB ने आपको चार ऑप्शन में से ए सही माना है, आपने बी टिक किया था, वो आपको नहीं पता रहता था कि मैंने क्या टिक किया था और आंसर की आपको मिल जाती है। अब यहाँ पर हालांकि ये जो ऑनलाइन एग्जाम में पैटर्न है वो पहले से ही बहुत कॉमन है, एसएससी में और भी जो आपने एग्ज़ाम देखी होगी, हालांकि एसएससी का एग्ज़ाम सभी ने दे रखा होता है तो उसमें आपको अपना आंसर जो है मिल जाता है कि मैंने ये टिक किया था, ए किया था, बी किया था, लेकिन आपको DSSSB में ऐसा नहीं मिलता था। लेकिन अब आप देखेंगे जितनी भी आंसर की अब रिलीज़ होंगी, रिलीज़ हो रही है, उसमें आपको ऑप्शन दिखाई दे रहा है कि आपने क्या चूज़ किया था, अगर नहीं किया है तो नोट आंसर लिखा हुआ आएगा। तो इस तरह से बहुत ही अच्छी खबर आपकी आ चुकी है, क्योंकि इतने दिन में आप पूरा अंदाज़ा नहीं लगा पाते थे कि क्या मैंने क्वेश्चन टिक किया था या फिर नहीं किया था, किया था, गलत किया था। तो अब आपको काफ़ी ज़्यादा आसानी होने वाली है, अपना पेपर जो आप चेक करेंगे और अपने मार्क्स जो है आप काउंट कर सकते हैं, कहाँ तक आप इसमें स्कोर कर पा रहे हैं। तो अभी जितनी भी आंसर की, जैसे कि अगर librarian की देखें तो आपकी रिलीज़ होने वाली है, तो librarian के लिए काफ़ी अच्छी खबर है। बाकी और जो इन दिनों एग्जाम हुई है, कुछ एक की आंसर की रिलीज़ हो चुकी है, उनमें भी जो नई आंसर की रिलीज़ हुई है, मीन्स क्वेश्चन पेपर आपका ऑनलाइन वाला, उसमें आपको आंसर की साथ में अपने खुद के आंसर भी आपको देखने को मिले हैं, साथ में आपके जो बोर्ड के आंसर है वो भी आपको देखने को मिले हैं। जैसे कि आपका एसएससी का पैटर्न रहता है, सेम वैसे ही आपको जो है आंसर दिखाई दे रहे हैं। तो ये बहुत ही अच्छी एक न्यूज़ है कैंडिडेट्स के लिए। तो यहाँ पर किस तरह से आपको ऑप्शन दिखाई देगा वो भी मैं यहाँ पर दिखा दूँ। इसके अलावा आप DSSSB के रिगार्डिंग जो भी नई नई अपडेट्स होती है आपको चैनल पर सबसे पहले मिल जाती है। इसके अलावा अगर आप जुड़े हुए हैं, वैकेंसी की तैयारी कर रहे हैं, तो बिल्कुल टेलीग्राम से आप जुड़ सकते हैं, जहाँ पर आपको जो नई नई वैकेंसी की जानकारी है, स्टडी मटेरियल है, वो प्रोवाइड किया जाता है। बाकी आप चैनल पर विजिट करके वीडियोज़ देख सकते हैं, सेक्शन ए के लिए किस तरह से आप बेहतर स्कोर कर सकते हैं बाकी चीज़ों से। तो यहाँ पर आपको नीचे इस तरह से ऑप्शन दिखाई देगा कि आपने आंसर किया है, आपने क्या ऑप्शन चूज़ किया है, ए किया है, सी किया है, वो आपको दिखाई देगा। साथ में क्वेश्चन आईडी दिखेगी और जो आपके क्वेश्चंस हैं वहाँ पर ऑप्शंस में आपको टिक मिलेगा, जो कि आपका DSSSB का आंसर होगा। तो ये काफ़ी अच्छा अपडेट है। तो इस तरह की लेटेस्ट अपडेट आपको सबसे पहले मिल जाती है। चैनल जरूर सब्सक्राइब करें, वीडियो अच्छी लगे तो लाइक कर दीजिएगा, शेयर कर दीजिएगा, टेलीग्राम जरूर ज्वाइन करें, लिंक आपको दिया गया है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में। Thank you.